बताय थे कि ecology क्या होता है, fine उसके बाद हम लोग देखें कि level of organization in ecology, वहाँ पे हम लोग individual का बात किये, population का बात किये, फिर community का बात किये, फिर community में हम लोग major community और minor community का बात किये और इसमें हम लोग जाने कि minor community किस तरह major community पर dependent है, correct? उसके बाद हम लोग देखें एको सिस्टम का बाद कि इको सिस्टम ने बहुत तरह का देखा वाइटी का किस तरह इंटर लिंक होगा यह सभी कुछ देख चुके हैं वहां पर फिर आपाइटी कंपोनेंट्स के बारे में काफी कुछ जिक्र हुआ था एनर्डी जिक्र हुआ ता रेनफल्स जिक्र हुआ था टेंपरेचर अट्मस्फियर सबस्टाटम मैट्रियल्स ठीक है लैटिचूट आर्टिचूट के बारे में भी जिक्र किये थे हैं ना इकोटर का बभी बताये थे उसमें बाइटिक फैक्टर जाने रहे हो कि प्राइमिरिक प्रडूसर यानि अब जिक्र हुआ तो हलां कि सेकेंड चैटर में भी इस बात को फिर जिक्र होगा तो प्राइमेरि प्रडूसर थे उसके बाद माइक्रो कंजूमर्स है माइक्रो कंजूमर्स देखा क्या देखा हम लोगों ने कि वहीं फर्स्ट्र टॉपिक लेबल और था ट्रॉपिक इसमें करेक्ट उसके बाद नेच्रल एको सिस्टम में टेरिस्ट्र और एकोटी का बात किये थे तो ट्रिस्ट्र का है फॉरेस्ट ग्रास लांड डेजट है इधर फ्रेस्वाटर सलाइन और मरीन है इसी में लोगों लेकर आये थे मैं ग्रूप्स के बारे में भी स्थारें रोल है और के बात की अको टोन का बात किये तो इकोटन भी बताया कि आपको टुअर्मों डावर्ट सिस्टम का यह जंक्शन हो सकता है यह जादा बर्ट के लिए ल्वाबना होता है यह बताये खल अब देखो यहां पर यह चीज हो इसी को बोलते जोन आप यह जाने कि तो अब बात हो गया कि अब जानेगे व को सिस्टम जो इगए घ्ट इफैक्ट होगा इस पीसली क्या हो बुर्ट से साथ इसलिए हम लोग कल बस्टाड के तरफ मुप करगे राइस्थान का गेट बस्टाड के तरफ महां का किटिकली इंडेंजर इस्टेट बर्ड है वो और वालाइफ प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन देते हैं उसको हम जैसे कि लायन और टाइगर को दिया जाता है अब पढ़ेंगे नीच टिक है नीच क्या वता है तो दखो नीच के यूनिक फंक्शनल रोल है या प्लेस आफ इस्पीसिस एको सिस्टम में तिक है इसका मतलब क्या है कि वह जगा में वही केव स्पीसिस रह सकता है उस्पीसिस को देखके आप जगा भी डिटर्माइन कर सकते है जगा को देखके आप इस्पीसिस को भी डिटर्माइन कर सकते है तो क्या लिखा गया है कि यूनिक फंक्शनल रोल और प्लेस आफ इस्पीसिस इन एको सिस्टम ये क्या है मेंट होंगे चाहिए मेटाबोलिजम अइद करेक्टर सो वहाँ पे नीच में उसको मिल जाएंगे इसलिए वहाँ पे फलेंगे और फूलेंगे क्योंकि हर एक चीज उसको मिल रहा है इसलिए नीच क्या यूनीक है हर एक अर्गनीजम का अलग अलग नीच होता है यानि कि वह जगा उसके लिए यूनीक है सबसे बैस्ट है सर्वाइब के लिए समझ रहा हूं तो यही बिलकुल रोयल बेंगल टाइगर टासिकल सब के लिए यूनीक है उनीक मतलब क्या खास उसके लिए बनाया विच मिन्स नोट विश्पीचिस अफ यह इंडिकल नीच इसका मतलब दो इस पीसिस का नहीं हो सकता है कोई एक ही स्पीसिस का वो पर्टिकुलर जगा उसके लिए बैस्ट हो सकता है तिक है अंगार तो इसमें क्या बोला जा रहा है कि नीच बहुत इंपॉर्टन रोप ले करता है किस लिए conservation of organisms के लिए क्योंको आप उसके लिए favorable condition मिल जाएगा तो और आम से अंगार जाएगा यह natural process हो गया उसके लिए ठीके if we have to conserve species in its native habitat we should have knowledge about the niche requirements of the species यदि आप किसी को native habitat में ही रखना चाहते है किसी को भी तो यह बहुत जरूरी है कि आपको नीच के बारे में पता होना चाहिए तब ही तो आप particularly niche पे आप particularly species को रख सकते है और आपको पता ही निए कि बेंगोल टैगल कहां रहेगा और आप मद्यपरदेश में रख दिये आप नीची जायकर टामे लाड़ों मुड़क दिये तो कोई फाइदा नहीं हो मढ जाएगा कि कोई भी species को ठीक से सर्वाइब करने के लिए जरूरी है कि आपको पता होना चाहिए कि उसका niche requirements क्या है यही बताया गया यहाँ पे ठीक है नेच्रिक्ट क्या टोट्ए मुडेस अविड आपको आफे ऑंपे पे सर्विए कर एंवी जरूरी हाँ आप heaach हो होसकता हibt था आपचार्या मुशनीया पे ही खैए टो अब आपर होसकता हमां लोगप पे मिला है फूर यह रहें पो यहां पर उसको प्रॉपर फूड भी मिलना चाहिए सर्वाइब के लिए रोटी कपड़ा मकान बोलते हैं और समय तो कपड़ा रोटी तो मिल गया उसको सारी मकान तो मिल गया अब रोटी चाहिए उसको फूड नीच तो क्या है वाट इसे इस और इकमपोजर और वाट सब्सक्राइब कहां खाएगा और किसके साथ कंपीट होगा आगा गया जो उसको फूड को चुना उती दे डिये मालनको वो dependent था किसी फूट पर आओ वो फूट दूसरा कोई स्पीसिस खाना सूर कर दे गिर जाएगा ओ अर्ग निजम को आपके तो उसका नीज कैसे रागिया उसका फिर दूसरा का नीज बन गया हो हाओ और नीजम के लिए नहीं करेंगा तो नीज का किस तरह बढ़ेगा ओविसली फिर फिर जो भी उसके और नीजम आएंगे नेक्स फिर आएंगे वो भी वहाँ से डिपेंडेंट होंगे उन और यह क्या का आपके रिप्रेदक्टिव नीज हो गया और भी बहुत सारे हो सकते हैं फिर दॉन्ट हुआ है धिश के अंदर आजाएगा तुम्हारा फिजिकल और प्रेंगे नीज के अंदर आ जाएगा सभी सभी को इस इंपली देखो में बताता हो तुमको फिजिकल और केमिकल अबाइटिक फैक्टर्स को लेकर मैंने क्या बताया हर समय कि इदिमालों की टेंपरेचर राइज हो गया तो मरी निस खतम हो जाएगा हलका सभी टेंपरेचर बढ़ा देंगे तो तुम्हारा फीज बढ़ा रहा तो जो इस इल पर युदिपेंड कर रहा था भाल एको ज़र काने के लिए तो उसका दुरी बढ़ गया तो उस सील को मार नहीं पा रहा है उसका नेक्टो जिस्टब हो गया ति कैसे इस्ट को ऑथ करा ऐस के वजजेटर हो गया अभा बडिटी इस पिस अबाटेश के यानि कि वही बोला जा रहा है कि यदि आपको एक स्पीसिस को देखना है कि किस नीच के रिक्वार्मेंट उसको रखा जाए यह सभी चीछ जहन में होना चाहिए जिए एबिटेट नीच कितना सुरक्चीत है इसके लिए मालों कि ऐसा जगा परख धिए जहां पे टाइगर लाइन बहुत पहले सप्रजिंट है उसको खाने के लिए तो कईक से सरभाइब कर पाया नंट दुसरा क्या है फूट नीच उसको फूट मिलना खिन नहीं यह कहीं कि दूसरे जगा से कंपिटिशन तो नहीं मिल जाएगा कंपिटिशन मिल जाएगा तो जदो जद में आ जाएगा फाइटी करेंगा खाना के लिए फूट चेंज डिस्टब नहीं होना चाहिए एक्सिलेंट तिसरा क्या कि रिप्रेड़क्टिव नीच उसको फैबरेबल कंडिशन मिलना चाहिए वहाँ पूरी प्रेडूस करने के लिए ताकि ओर्गनिजम को आगे लिजा सके है फोर्थ क्या है बता चुके है फिजिकल और क क्या होता है क्या होता है याद करो सभाना घ्राइड लैंट तुमको या दा चाहिए तुमको याद अजाई वक ऐण को तुंद्रा भी आदाताना चाहिए तुम कुछ से कुछ लिंक करो नहीं बताओ क्या होगा इस पेसलिए आइडेंटिकल उसको मिले अब आइटिक फैक्टर उसको आइडेंटिकल मिले वहां पे इसलिए जो हम लोग देखते हैं सवाना ग्रास्ट वहां पे तुम्हारा जो उनाइटिज इस्टेट्स का एरिया है वही सेम चीज़ तुमको यहां अफ्रिका में मिलेगा और वही चीज तुमको अस्टेलिया में मिलेगा यांसी जो इस्पीज सब्सेश भी होगे हो बैजी के इसे इसलिए तो वह खास है बायो मतलब ही आइडेंटिकल वैजी टेशन हो सकता है हूँमीडिडी हो सकता है I am distribution based on temperature and precipitation. क्यों नहीं है? प्रिसिपिटेशन आ आपेएशन न पर जया गा, फिर किस पर बढ़न करेगा? ल्यटिचूट पर बढ़गा? जितना ल्यटिचूट पर जाएगा, उतना ही कम होगा? पुर्ण बात किये थे उतना ही इवपोरेशन होगा उतना ही कंटेंसिशन होगा इसे क्या होगा डापिक्स का बात करते हैं किया अभू Special समझू के तरफ जा रहे हमातलब क्या होता है सुखा तौ कैसे आगे बाए रहा है। Peki beim tag High Up पूरी तरह थोफा है आगे तुर्णा सा और यह arguments वुरде बने वह फुरु जी सवाना हुआ फिर क्या ट्रोपिकल डिसीडियस फॉरस्ट के तरफ मूब कर दिया ट्रोपिकल रेन फॉरस्ट रेन क्यों क्यों कि यहां पर वेट है बिगा हुआ है आप देखिए किसके रिपेंड करता है यह आपका प्रिसिपेटेशन तेमपरेचर के तरह पे देखिए उपर देखो पिरामिट को क्या वाम से कोर्ड जानते हैं कि एपार डियुक होगा यह त bagus नकि council फोरेट है उसे उपर बढ़ियेत शूरअ आपका बैयम फॉरेस्ट तुन्तरा है वोद्यूर कर रहा हुँए प्रेस्टैसर कंट्र हो था है इंपलाव सब्सक्राज्सा कर रहा है हुआ अब डेखो जो मुख सा में दिए döndon से आजो जानते हो कि जो स्ट्ट्रक्शल एंद फांक्शोनल इनूट का का व्य पो यहां возьू बायम नहीं है बड़ा पार्ट है को सिस्टम चाहे नहीं को मल पता ही अधी नहीं है च्शेपर और फंक्चनल क्या है एको सिस्टम है एकोसिस्टम के ऊपर बायो मैं तो बायों भी यह बाग वा नहीं होगा इस्फिर नीचे से ऊपर पहुंच रहे हैं तो वही बोला कि जो टेस्टरील पार्ट इबायों स्टर बहुत पास पिदिवाइड होंगे और इन बायों प्लाइम करता है किस तरह का बाउंटरी होगा, कितना बाउंटरी होगा, तरह कितना बाउंटरी होगा इसका क्यो सफोल ऐसना बाउंटरी होगा, ठीक है तो देखो नॉर्दन बोला गया है कि नॉर्दन एंड सौधन मोस्ट रिजन अब दो वाल्ड एड जोईनिंगे आइस बांड पोल्स अर्टिक और नीचे अंटार्टिक समझ भारा यह चीज अब इसमें देखो फ्लोरा और फाउना क्या मिलेंगे यहां पर ट्रीज है फूचर में हो सकता है प्रामरी क्या बोले थे प्रामरी सक्सेशन में क्या होता है जब वो अनुपल नहीं रहता है वेज़िटेसन न का तो मोसे से चैन्टी जाकि काट और बाराघ मेंके रिट करता है और बॉन पर स्था और मैक्सिमम्नेंग्स फालेंटी पोहां उस पर में फोकस करूंगा नेक्स चाप्टर में प्रामि नी सेक्सेशला्ट मैंने पहले ही बता दिया सेकंड़ा इसके बारे मिलिट्इर आ देखिए तो रियं डियर बावुकल दो आया था दो कि इंड़ें तुम लोग को बतायते हैं हम फिल्लैंड के बारे में तुम लोग पताये थे यहां पे तुम्हां नौडिक कंट्री रियंडियर का देखो यह पाए जाएगा यहां पर देखो कौन से कौन से अनिमल पाए जाएगा तुंद्रा में इंपोर्टेंट है आर्टिक फॉक्स है रे अन्डियर है पोलड भी एर है ठीक है और भी बहुत सारे चीज है पेंक्वीृ हैं और इस तरह को आपको फोडा मिलेंगे और इस तरह को फोटना मिलें गे, इस पेसल कहरेक्टर है, और यह चीज अउपर मिलेंगे, वो ही नीचे ही मिलेंगे इसलिए यह बाइ nhi जहां यह रहेंगा तो आपके सेम सेव चीज मिलेगा हमको, इसलिए भायम है, समझ ले ना इस बात को, ताइगा, ताइगा देखो बहुत इंपॉर्टे, देखो मैंने, मैं तुमको जोकराभी का भी कमर कर रहा हूँ, जोकराभी हुब यही परना है बात में जाके, वेजिटेसर में, हुब यही बात है, देखो, टाइगा आएगा तो नर्दन यूरोप, एसिया, एंड नौर्दन अमिरिका, ठीक है, नौर्दन अमिरिका मता यूस माज सोचना, उपर वाला पार्ट है जी, कैनाडा पार्ट है उसका, ठीक है, यह वाला, आलास्का वाला बात, बिल्कुल, तेंपरेट, टेंपरेट, टेंपरेट, तुंदर, तुंदरा से जाइड़ सी बहात है, तेंपरेटर थोड़ा ज्यादा बेटर रहेगा, है ना, अल्सो नुनाइस, यही बोले थे, कोई पूछा ताम को बोर्यल फोरेस्ट, तम बोले दिए कि आएगा थोड़ी दिर में, यही है बोर्य ठीक है न, यही बोर्यल फोरेस्ट है, ताइगा बोलते हैं, ताइगा को क्या बोलते हैं, असवार, बोर्यल फोरेस्ट, ठीक है, यहां पर देखो, फ्लोड़ा और फाउना किस टाइप के होगे, जो डोमिनेटिंग, जो वेजिटेशन होगे, यही तुमारा कन फेरेस, यहां आएगे, 2016-2017, आग लग जाती है, बहुत बड़ा बात हो, क्यों क्यों कि आपका यह जो बीटीस है, वहाँ पे लाके उसने रखा था, वो बनाया था, उसका स्टैडीजी कारण था, समझ के बात को, पाइन फिर्स, अब देखो फाउना यह क्या होगे सभी, क्या होग दोड़ते हुए हमको दिखाओ, तो बाभू साहिवर यह कहां पे है, तुम बताओ दोड़ते हुए, दिखना चाहिए तुम्हारा एफ़र्ट, हाँ, ठीक है, यह वला डीजन है, यह वला डीजन क्या होगा, ताइगा रीजन हो जाएगा, अचा बाभू, तो देखके सब क मैप बताओ तो, कि यह टाइगा कौंसा कौंसा रीजन में आ जाएगा, वहाँ पे देखके बताओ, सब को ध्यान देना, यहाँ पे, मैप में ध्यान देना तुम्हारा जो है, नोर्ड़न अमेरिका का जो नोर्ड़न पार्ट के करेड़ा अलास का होगया, ठीक है, यह यह यह उपर वाला खीच लेगा, फाइन, अब नीचे उतरिये, ठीक है, टेमपरेट, डिसेडियस फोरेस्ट, यह क्या है, एक्स्टेंड अबर सेंटल एंड साउधन यूरोप, ठीक है, सेंटल और साउधन यूरोप तक चला जाएगा, इस्टन नोर्थ अमिरका होगा, वेस् अब यह उतरियो बात को, दिखादो सभी को, कहा कहा पर होगा, देखलो सभी, रिजन देखलो, यह मैप में देखना, यह इस्टन आया, इस्टन नौर्थ अमेरिका बत यह पार इस्टन, उसके बाद सेंट्रल, और स्रधन यूरोप, चेंट्रल मता बीश्का और स्रधन जापान और यहां पर रेंफॉल होगा, देख लिए ने मैप को, यह मैप दिखा रहे हैं, दिमाब रख लेना कहा होता है, तेमपरे डिशिदियस, अब इसमें देखो, फ्लोडा क्या होगा, तो बीच होगे, ओख होगे, चेरी होगे, चेरी बनेगा यहां पर, चेरी, चेरी होगा, जशे भगे, जो जो अबर यहां होगा, खिरी होगे, तो यहां पर बहूत अच्छा बात किया है, पहले नेना काल यहां पर पानी मिलेगा, बाशन को गरम होने में वहुत समय लगता है चिकना और इसलिए इतना सब्सक्राइब कर दिया है मैप को आप देखो इसमें क्या की फ्लोडा क्या है इसमें बीच हो सकते ओक हो सकते मैपल हो सकते चरी हो सकते एक अनिमल्स यहां पे तुमारा भटीब्रेट सेनिमल्स और इन वाटीब्रेट सबस्क्राइब कर दिया दोनों टाइप कि मिल सकते और देखो यहां जैनली दे अर्ट जैनली दा मोस् प्रड़क्टिव अगरी कल्चर एड़ अब आठ अर्त का सबस्ट बस्त मिल एक्यूं आ यहां पे तुमारा केनडा और युएस से अब बेस्ट है लैंड वो ठीक है वहां पर वर्ड में सुपेरियर वीट मिलता है वहां पर बाद समझ लीजिए टेंपरेट टेंपरेट डेस्ट इस फोरेस्ट का बहुत बरा योगदान है यहां पर यहां पर तुम्हारा इक्वेटर के तरह नहीं होता है उपर में थोड़ा अलग फीचर्स होगा मैं बताओंगा तुम लोंको जब बताओंगा इसके बारे में और चर्चा करेंगे जो क्राफिक पोइंट अब आते हैं जो कि सबसे कॉमन चीज है और सब ज्यादा इस जानते हो ट्रॉपिकल रेंफ परिशंस में है यहां पर तैम्पुरेचर और एनकोड़ दो नहीं है होगा तो सबी लोग को बता दो ट्रॉपिक्स किज़के बताओंगे क्या है ट्रॉपिकल अगर गोला कि अगर जीज़िगरी जो घ्रटिस ट्रॉटेंगर दिखा दो इसके उपर मत बोलो नहीं ताइस दिग्री हाप पे जा कर बताओ नहीं तो नहीं तुम गलत खीच रहो देखो जा पर जाओ चिस दिखाओ यहां से मेक्सिको को का रहा है पिर नौर्दन अपर इसके बान स्वादन अपर आप आप दो पर आप इसके वालन आप रहा है जो जाओ आप जाओ जाता हैं बिल्कुल असे अट यहां पर आजाएंगा उसके इन दर फॉल हो जाएंगे कि इंडोनेशा सबसे नीचे हो तो कार देगा समझ रहे ना तेखने को मिलता है के रहला और में वाले ग्राइब लाइब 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 समझ गया यहां पर टेमपरेचर भी बहुँ ज्यादा है रेनफॉल भी बहुँ ज्यादा है देखो ट्रोपिकल रेनफोरेस्ट अब यहां पर समझना हुआ तुम लोग जो ट्रोपिकल रेनफोरेस्ट कवर्ड़ से बॉड सेवन पर्सेंट इब अर्थ सर्फेस ये सेवन पर्सेंट इस तुम्हारा रर्शंफेस कवर करता है यह चाहे और देखो इंपोर्टेंट कि यहां पर जोड देने वाली बात है कि 40 प कोड़े अब ब्रॉड लीप्ट एवर्गिन ट्रीज बड़े बड़े अबर्गिन ट्रीज मिलेंगे वही एमजन का बताये थे मोस्ट अनिमल्स अने फफ़ाइटी प्लांट्स और कंसंट्रेटर इंदा कैने ओपी कैनोपी है कि नहीं बड़े-बड़े कैनोपी होंगे ट्री ऑट сов जोंगे बड़े-बड़े त्री कं लेता है तो रहा चोप लेता सीय चोटाटी उपर ऊंट नहीं पाता है apology कमपीटीशन चलता है तो एक पौधार छुटा हो जाएगा तो यह फिर ग्रोथ नहीं कर पाएगा अब इसके लिए क्या कंपुटिशन होता है कि हम तुमसे बड़ा हो गया है अई कंपुटिशन वजे बड़ा बड़ा आपको दिखता है सब्सक्राइब आपको आगे चलते सवाना देखो इसी का एक पलते थे थे लिए ट्रॉपिकल रीजिट्टिशन है नीचे देखोगे तो क्या सवाना इस मोस्ट एक्स्टेंसीव इन अफ्रिका ज्यादा तर आपका अफ्रिका पाए जाता है अब देखो ग्रासे स्वीट इसक यह ब्रॉजर्सक्री आपके अन् group लाफ्टेंसी तर लिए बेड्स करेंट कोर्स हवो गया ट्रएक के अलिफरेंटस के चीता हो जायगा है मेंगूस हो जाएगा और रोडिन पहरा हो जाएंगे सवाना और वांड में साथा बी इस तूसर जलाइम डिया दूसरे जगह बीन बिल्कुल में हमें सा इंजम्पल देता हूं उस में ए स्ट्रिया में उस्ट्रीमें में उस्काइब और आपका अफरिका यह कंटिनेंट यहां पे तीनों नहीं पास करता आई, पता होना जिए लो नौर्ट अमीर्का जाओगे, फिट से विजिट करोगे, नौर्ट अमीर्का है यूक्रेन है, ठीक है, और टैम्पेरेट कंडिशन इसमें क्या है, रेनफॉल लो होगा, तो ट्रीक ग्रास्स डोमिनेट तर्वेजिटेसिंटी इसली तो सी ज़याज ऑनाम किसका है, इसली चाह तो यही ग्रासे डॉमिनेट वेजिटेशन और यहां पे जो फाउना होगे, विसोंस होगे, जिक है, एंटिलोप होगे, इस टाप के मिल जाएंगे तुमको, फोल्स हो जाएंगे, और भी बहुत तरह का निस्टिंग बट्स बगारा मिल जाएगा, अब आते हैं डेजर पे, तो डेजर देखो, continental interiors with very low and sporadic rainfall, बहुत कम होगा, with low humidity, the days are very hot but night are very cold, जानते हो इस डेजर का फीचर्स है, दिन बहुत घरम होगा, रात बहुत थंडा होगा, चला जाता है, बिलकुल, देखो, फ्लोडा जो है, यह क्या है, डॉट रॉट रिजिस्टेंस है, रख सकता है, त फाउना, देखो, फाउना क्या हो सकता है, रेप्टाइल्स हो सकता है, बिलकुल रेप्टाइल्स मिलता है, डेजट में, है ना, small mammals मिलते हैं, birds बगएरा, birds आया, तो याद कर लो, तो फिर से bus start, great bus start को याद कर लो, समझ गया बात को, तो यह क्या हो गया, यह क्या हो गया, झाल जो तो समझज है यह बायम है यूनिक है सब जहाँ उसी टाफ का होगा वैजिटेशन इसलिए फ्रोडा और पाउना एक साथ में रखे बता दिये है और कंट्री पी अलग अलग कंट्री आइस कमतल फ्लोडा वा हर कंट्री में वही मिल ला है जो उसका वैजिटेशन का प अब ये बता है तर्डी स्टोरियल राइन पर है नहीं लोग तोड़्स एकोई टिक जोंस के बारे में देखेंगे टिक इसमें आप लोग का और कबर हो जायगा इस चोरिस बगेरा देखें एक एकुटिक सिस्टम्स आर नौट कॉल्ट पाइंप एकुटिक सिस्टम्स को अब गलाग प्लांट्स वोगे किस तरह फॉप डिभाइब यह सकता को फ्रेश्वाटर बला हो सकता कोई मडीन बला हो उसके इसाब से हाप से वहां पे प्लांट्स अर अनिमस अलग-अलग होगी ठिक है डिपेंड करता है कि आपको क्या मिल रहा है आप देखो बोला गया यहां पे कि जो major difference है, aquatic zones में वो depend करता है, salinity, कितना आपका एनेशेल प्रेजेंट है वहां पे, ठीक है, level of dissolved nutrients, कितना nutrients में प्रेजेंट है, उस हिसाब से वहां पे फ्लोडा और फाउना को प्रभावित करेगा वो, ठीक है, water temperature, temperature क्या है, भर समय बात हुआ है temperature यही बहुत ज्यादा हो गया, तो बहुत दिक्कत है, और depth of sunlight penetration, यही बहुत अंदर तक जा रहा है, तो बहुत जीव जनतु को जनम देदेगा वहां पे, और यही उपड़ी तक रह रहा है, नहीं देगा, photoic zone, यहां भी बात आता है, photoic zone, photoic zone में living organism का diversity बहुत ज्यादा हो इसमें क्या है, loti, loti मतला moving water, fresh water ecosystem भी दो भाग में, बहुत सारे भाग में तोड़ सकते हो, especially two भाग में बताया गया, एक क्या है, moving water हो सकता है, जैसे तुम river देखते हो, moving है की नहीं है, streams है, springs है, है की नहीं, creeks है, brooks है, rivers है, इस सभी क्या है, moving water है, ठीक है, और lotic water बताया यहाँ पर, और दूसरा क्या, lentic हो सकता है, lentic मतला steel, stagnant water है, नहीं, उदर हल चल नहीं है, उसमें, commotion नहीं है, तो lentic क्या हो जाएगा, तो तुम्हारा pools हो जाएगा, swimming pool हो जाएगा, कि नहीं हो जाएगा, lakes हो जाएगे, है ना, swamps हो जाएगे, यह सभी हो जाएगे, they vary considerably in physical chemical and biological characteristics, और यह जो जितना तुम देखर हो, lotic देख रहे हो, चाहाँ, lentic देख रहे हो, यह सभी क्या है, यह अलग-अलग हो सकते है, by physical की तरीके सो सकते है, chemical तरीके सो सकते है, by logical हो सकते है, by logical मतला living organism क्या क्या मिल रहा हो, आपे nutrients किस तरह का मिल रहा है, biotic factors क्या मिल रहा है, इसके हिसाब से अलग-अलग हो सकते है, ठीक है, तो यह हुआ fresh water ecosystem, अब है marine ecosystem, देखो, nearly three quarter of earth surface, जानते हो, इस covered by the ocean, three by fourth part क्या है, three quarter, three quarter मतलब क्या होता है, ठीक है, यानि कि 75 percentage, three by four, 75 percentage, 75 percent आपका ocean से cover किया गया है, और उसका क्या बोला, with an average depth up, cat 3,750 meter, और salinity देखिए, आपके कितना है, 35 PPT है, यानि कि parts per thousand है, और about 90 percent of which is sodium chloride, बोले थे, कि NACL क्या maximum है, तो यही है marine ecosystem का यही तो होता है, कि इसमें NACL का बहुत ज्यादा मात्रा, क्यों ocean है, ocean मिलेगा, वाटरी वाटर है, पीने के लिए कुछ नहीं है, है ना, इसके उपर बड़े-बड़े lecturer भी आये है, बड़े-बड़े बहुत अच्छे अच्छे, philosopher, writer आया है, लिके चले गए, NACL के से निखाला है, क्या है, मैं डिस्टर्ब है क्या, क्लास में लाओ, देखो, इस्च्छिस, इस्च्छिस क्या बता है थे, coastal base, बे देखिये, बे, बे नजर आया, बे बेंगा, वो रिजन को बे बोलते है, वहाँ पर आपका इस्च्छिस बहुत बनेगा, ठीक है, रिवर माउथ, रिवर माउथ, समझते हो, जहां पर वो लास्ट में जाके मिल जाता है, डेल्टा, बेरी गुद, डेल्टा जहां बनता है, टाइडल माउथ इस्च्छिस, ठीक है, इस्च्छिस देखो, fresh water from the rivers, बताये थे, rivers लेका आया, fresh water, और ocean पर दे दिया, ये भी एक तरस इकोटोन होगे, वहाँ पर, तो देखे, क्या बोला जा रहा है कि इस्च्छिस में क्या होगा, fresh water from rivers, meet ocean water, and two are mixed by the action of tights, tights, mix कर देगा, आएगा, यहां का पानी water का पानी वाँ छोड़ देगा, ठीक है, यानि कि, जो हम लोग को, इस्च्छि में, जो हम लोग को मिलेगा, water, वो क्या होगा, ना ही, बहुत ज़्यदा, वो होगा, खड़ा होगा, ठीक है, दोनों का mixer होगा, एकदम salinity वाला भी नहीं होगा, और एकदम pure भी नहीं होगा, mix होगा, इसी को बोलते हैं, brackish water, brackish water, b, r, a, c, k, i, s, h, brackish water कहा जाता है, history water को, brackish water क्या होता है, salinity, ocean के इतना भी नहीं है, और river के इतना भी best नहीं है, quality, यह दोनों का mix है, क्योंकि river का सब से best है, जो पानी बैते चला जाएगा, हो क्या, आपने आपको filter कर लेगा, हो, compared to addition river or sea, क्यों, echo tone है, echo tone है न, जी, echo tone क्या होगा, हमेशा highly productive होगा, क्यों, species बहुँद करेगा, यहीं पर age effect आजाएगा, यहीं पर age species का बात आजाएगा, junction का बात आजाएगा, टेंशन का बात आजाएगा, zone of tension का बात आजाएगा, ठीक है, और उसी तरह, equity ecosystem में coral reef भी आजाएगे, ठीक है, अब देखिए, mangroove, mangroove जानते, mangroove आजाएगा, तो दिमाग, टारेक कहाँ पर heat कर आजाएगा, सुन्दरवन डेक्टा, ठीक है, यह भी क्या है, equity ecosystem ही है, अब यह खतम हो गया, हम लोग का ecosystem, अब last topic क्या था, biosphere, तो biosphere देखो, यहाँ पर कितना बना दिया है, गोला, atmosphere है, lithosphere है, hydrosphere है, तीनों का संगम है, तो क्या है, biosphere है, अब biosphere है, यह जीव जन्तु रहना है, diversity create करना है, तो तीनों का समावेस होना होगा, है न, क्योंकि वह atmosphere हम लोग को चाहिए, Newton cycle, oxygen चाहिए, Newton cycle चाहिए, lithosphere जहाँ पे survive करना चाहिए, उसको, shelter चाहिए, है न, hydrosphere, जानते हो, water क्या है, सब के लिए important है, देखो, अब समझो बात को, biosphere क्या है, part of earth है, जहाँ पे life exist होते है, biosphere क्या है, यह highly integrated or interacting zone है, जहाँ पे atmosphere, यानि की air, hydrosphere, या होता है, बिल्कुल जंगम होता है, ठीक है, यह narrowed layer है, surface of the earth, and if we visualize to this the size of apple, the biosphere would like a thick as its skin, यदि तुम सोचो, कि क्या है आपका यदि, earth एक क्या है, apple है, तो उपर का जो लिएर देखते हो न, वह आपका biosphere है, तुम्पर का जो लिएर देखते हो न, वह आपका biosphere है, तुम तो मटे अपलित कर देगा, जो है वो भी भूल जाएगा, पागल बना देगा तुम तो, ठीक है न, तुम्हारा example छोड़ो या, तुम अपना example रखो मन्मी में, life in the biosphere, देखो, life क्या है, biosphere में abundant है, कितना देखो, इसका बहुत important है, यह meter जानना, देखो, life जो है, biosphere म है, ज्यादा कहाँ पाया था, 200 meters से लेके, below the surface of the ocean and above 600 meters above the sea level, कोई भी चीज नापते था, above the sea level ना, जैसे तुम्हारा यह भी है, यह कम है, बहुत कम है, above the sea level, अब फिर, हाँ, 60-70 है, 45 या 50 होगा, आसपास, 45 और 50 आसपास होगा, ठीक है, और वही हम लोग यह दिए, हम mountain area क ज्यादा हो जाएगा, है ना, काफी उपर है, हाँ, ठीक है, उतना नहीं होगा, ज्यादा बता दिया तुम, उगेंटो कम होगा, ठीक है, अब ना थूला सब जाओ के त्यार दो बहुत उपर हो गया, ठीक है, तो समझ आओ, कि लाइफ जो बाय स्पियर में क्या कहा कहा से करता है, देखो, क्या है, 200 meters, below the surface of the ocean, अब देखो, 200 meters below the surface of the ocean, बोला है, ocean है, below, 200 levels, नीचे का बात कर रहा हो, वहां तक organisms है, और इदी उपर चले जाएंगे हम लोग, sea levels उपर चले जाएंगे, तो 600 meters तक है, 600 meters मतलब क्या हुआ, 6 kilometer, 6 kilometer हुआ, इसका मतलब, 6 kilometer हुआ, 6 kilometer हुआ 6,000, वही तो बोल ला हुआ, 6 kilometer, अब थोरा घुमा दिया, kilometer तो तो तुम लोग, confused हो जा रहा हुआ, 600 meters बोल देगा, sorry, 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 अच्छा, बोलते है, बोलते है, देखो, सुनो, सुनो, कभी-कभी क्या होता है, कि हम बोल कुछ आ रहे है, सोच कुछ आ रहे है, बोल कुछ और द खुद तुमारे पास वहाँ पर हुआ है, हमसे जाना बाबा लोग यह है ना, हमसे जाना जानता है वो, है कि नहीं है, देखो, आप तुम कर रहे हो चीज़, देखो, बाइस फियर, इस एप्सेंट अट ए एक्स्ट्रीम पर नहीं करेगा तो नहीं मिलेगा तुमको, क्यू जाना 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 वहाला कि inactive state में आता है, protection के लिए, ठीक है नब? यह नहीं कहा होगे कि कच्छवा dormant life है उसके अंदर, ऐसा नहीं बोल सकते हैं, चलो, देखो देखो, the energy required for the life within the biosphere, come from the sun, जानते हो कि sun primary source of energy है, है न, the nutrient necessary for living organisms जो nutrients चाहिए जानते हो कि हम लोग कितना nutrient cycle का बात की है, वो air से मिलेंगे, water से, soil से मिलेंगे, the same chemicals are recycled over again and again, है न, बार-बार होगा यही चीज़, cycle से होगा, है न, sedimentary से भी हो सकता है, और यह दर, gaseous cycle से भी हो सकता है, बात कर चुके है, इसके बारे में, living organisms are not uniformly distributed through the biosphere, क्या बो Only a few organisms live in the polar regions, कुछी कुछ जो survive कर पाएगे, वहाप रहेंगे, polar bear type के, और जो नहीं रहेंगे, वहाप नहीं होगा उसका, ठीक है, only a few organisms live in the polar regions, while the tropical rainforests have a exceedingly rich diversity of plants and animals, क्यूं? क्यूं? क्यूब बारिश्टी में 50% लगबा चंट्रिबूट करता है, आपका, tropical region, ठीक है, tropical rainforest, that is the end of first chapter, correct?